इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Austicef 250 टैबलेट एक एंटीबायोटिक दवा है जिसका इस्तेमाल आपके शरीर में बैक्टीरिया के संक्रमण के इलाज के लिए किया जाता है। यह फेफड़ों यानी कि जैसे निमोनिया, कान, गले, नाक, साइनस, मूत्रपथ, त्वचा, कोमल ऊतकों, हड्डियों और जोड़ों के संक्रमण में प्रभावी है। इसका उपयोग सर्जरी के दौरान संक्रमण को रोकने के लिए भी किया जाता है। पेट की खराबी से बचने के लिए Austicef 250 टैबलेट को खाने के साथ ही लेना चाहिए। आपको इसे अपने चिकित्सक द्वारा निर्धारित समय सारणी के अनुसार नियमित अंतराल पर नियमित रूप से लेना चाहिए। इसे हर दिन एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रखने में मदद मिलेगी। खुराक इस बात पर निर्भर करेगा कि आपका इलाज क्या किया जा रहा है, लेकिन आपको हमेशा अपने डॉक्टर द्वारा बताए अनुसार इस एंटीबायोटिक का पूरा कोर्स पूरा करना चाहिए। जब तक आप बेहतर महसूस नहीं कर लेते तब तक इसे लेना बंद न करें। यदि आप इसे जल्दी लेना बंद कर देते हैं तो कुछ बैक्टीरिया जीवित रह सकते हैं और संक्रमण वापस आ सकता है। यह फ्लू या सामान्य सर्दी जैसे वायरल संक्रमण के लिए काम नहीं करेगा। जब आपको इसकी आवश्यकता न हो तो किसी भी एंटीबायोटिक का उपयोग करना भविष्य के संक्रमणों के लिए इसे कम प्रभावी बना सकता है। इस दवा के सबसे आम Side effects में रैश, उल्टी, लिवर एंजाइम का बढ़ना, जी मिचलाना और डायरिया शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं, लेकिन अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या ये आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक चलते हैं। इसका उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको किसी एंटीबायोटिक से एलर्जी है या आपको किडनी या लीवर की कोई समस्या है। आपको अपने चिकित्सक को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि वे इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को इसका इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।